हेलो मेरे वाईटी फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल vloggershashiwithAP में। तो ये काफ़ी दिन पहले का वीडियो है जो मैंने शूट किया था, तो मैं अपलोड नहीं कर पाई थी। एक्चुअली मेरे मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, तो मैं ये वीडियो नहीं शूट मतलब शूट करके अपलोड नहीं कर पाई थी। तो आ, मेरा मोबाइल भी सही हो गया, तो मैंने सोचा चलो आप आप लोग के पास ये वीडियो जाना चाहिए। और बहुत दिनों से मेरा ब्लॉग वगैरह मतलब बंद था, तो बस था कुछ रीज़न जिसकी वजह से मैं कुछ वीडियो वगैरह नहीं बना पाई थी। बट अब सोच रही हूँ कि मैं रेगुलर ही ब्लॉग वगैरह अपलोड करूँगी अपना। फिर मैं वापस आ गई हूँ अपने चैनल पे, जो मैं हमेशा मतलब जैसे अपलोड किया करती थी वैसे ही करूँगी अब। तो यहाँ हम लोग कहीं जा रहे हैं घूमने, और चलिए आप लोगों को भी दिखाते हैं कहाँ जा रहे हैं हम लोग। तो घर से मैं मायके से हूँ, ये मेरा ब्लॉग मायका ब्लॉग है। और बस हम लोग लेडीज़ पार्टी ही जा रहे हैं घूमने के लिए। तो मम्मी है, भाभी हैं <coughs> और बहनें भी हैं और बच्चे हैं, बस इतने ही लोग जा रहे हैं। ऑटो ऑटो मतलब ऑटो में ही जा रहे हैं हम लोग। और यहाँ देखिए जहाँ हम लोग को जाना था वहाँ पहुँच गए हैं। तो मैं हम लोग जा रहे हैं यहाँ swami narayan chapiya mandir है, छपिया में, मस्किनवा में, आ, मतलब गोंडा ज़िला में ये पड़ता है ये मंदिर। और ये आ, मतलब ख़ास छपिया में ही पड़ता है। तो यहीं पे हम लोग गए हैं दर्शन करने। और इस मंदिर मतलब बहुत ज़्यादा फेमस है ये मंदिर, गुजरात वगैरह में भी बहुत फेमस है। और इसका ही सेम अक्षरधाम मंदिर दिल्ली में है। तो ये है स्वामी नारायण का मंदिर, जो मतलब भगवान का अवतार भी मानते हैं। तो ये कुंड है, यहाँ पे मतलब हाथ धुलना है, पैर धुलना भी नहीं है, केवल हाथ धुलना है, तब उसके बाद मंदिर में जा सकते हैं। और यहाँ फिर ढेर सारी मछली वगैरह थी ना, तो बच्चों ने खूब देखा मतलब कुछ देर। तो यहाँ हम लोग मेन गेट पे पहुँच गए हैं। और ये जो है हम लोग को कुछ कूपन वगैरह टाइप था, कुछ पर्ची थी जो दे रही हैं, जिसमें कुछ लिखा था लेडीज़ों की सुरक्षा के लिए। तो वही थोड़ा मतलब दे के समझा भी रही हैं कि लेडीज़ों के साथ कुछ भी मतलब प्रॉब्लम होती है या कोई भी छेड़खानी वगैरह करता है तो इस पर कंप्लेन कर सकते हैं। तो वही सब था। तो बस सब लोग मंदिर में जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। तो यहाँ हम लोग गेट के अंदर मतलब पहुँच चुके हैं। ये गेट के अंदर का ही सारा आ, मतलब व्यू है। और बहुत दूर दूर तक ये मंदिर फैला हुआ, बहुत दूर दूर तक अंदर मतलब है। और ये बहुत ही फेमस है, बहुत दूर दूर से लोग आते भी हैं यहाँ दर्शन कर लें, क्योंकि जैसे भगवान राम और कृष्ण ने अवतार लिया था भगवान का, वैसे ही भगवान का अवतार ये भी हैं स्वामी नारायण। तो ये छपिया इनका जन्म स्थली है, जहाँ पे इन्होंने जन्म लिया था। जैसे राम भगवान ने अयोध्या में जन्म लिया था और कृष्ण भगवान ने मथुरा में जन्म लिया था, तो वैसे ही इन्होंने यहाँ छपिया में जन्म लिया था। और इनका प्रसिद्ध मंदिर बहुत जगह है, गुजरात में भी बहुत है और अक्षरधाम मंदिर भी है दिल्ली में। जो लोग अक्षरधाम मंदिर गए होंगे उनको पता होगा।
तो अक्षरधाम मंदिर भी इन्हीं का ही है और फेमस है दिल्ली में भी अक्षरधाम मंदिर। मैं भी मतलब वहाँ भी गई हूँ। तो मुझे भी इतना मतलब इनके बारे में पता नहीं था, जबकि मेरे घर से करीब एक घंटे का रास्ता है ये मंदिर। तो उतना मुझे भी मतलब पता नहीं था, लेकिन जब मैं अक्षरधाम मंदिर गई थी तो वहाँ मैंने इनका वीडियो देखा था, इनका मतलब सारा जीवनी उसमें मतलब दिखाया गया था, इनके जन्म से लेके और पूरी कहानी तब मुझे समझ में आया था। और मैं यहाँ करीब तीन बार आ चुकी हूँ और तीसरी चौथी बार आ रही हूँ यहाँ पे और सच में यहाँ मन को बहुत शांति मिलती है, बहुत सुकून मिलता है और बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे। और यहाँ बहुत दूर दूर से लोग आते हैं, गुजरात वगैरह के लोग तो मतलब भर भर के आते हैं, बहुत सारे लोग हैं क्योंकि गुजरात में इनका बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है ये मंदिर। और ये भगवान श्री स्वामीनारायण का जन्म स्थान है, तो जहाँ इन्होंने जन्म लिया था तो यहाँ हम लोग बस भगवान जी का दर्शन कर रहे थे। और दोपहर हो चुका था ना तो लॉक वगैरह लगा दिए थे, लेकिन फिर भी हम लोगों को भगवान जी तो दिखाई दे रहे थे। तो मतलब सारे भगवान का है इसमें, सारे भगवान का मंदिर है, लेकिन जो स्वामीनारायण भगवान का है उनको मैं दिखाऊंगी। ये देखिए कृष्ण राधा और बलराम जी हैं, तो मतलब सारे भगवान हैं और उनको मतलब मैं दिखाऊंगी आगे, आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो बस सब लोग वही दर्शन कर रहे हैं घूम घूम के सारी जगह और मतलब यहाँ मंदिर वहाँ मंदिर, अंदर ही बहुत सारे मंदिर हैं। तो ये देखिए ये सब रुकने के लिए सबका बना हुआ है। ये वाला इधर जो है, जो लोग मतलब दूर से आते हैं उनके लिए रहने की व्यवस्था की भी की गई है और बहुत ही मतलब फेमस है ये मंदिर। तो बस हम लोग अब दूसरी जगह जा रहे हैं, एक जगह दर्शन कर लिए हैं, दूसरी जगह जा रहे हैं। और ये देखिए अंदर तो ये दीवार वगैरह पे जो मतलब लगा था वही सब है। और <coughs> सॉरी मेरा थोड़ा गला भी ख़राब है क्योंकि वॉइस ओवर करते करते ना थोड़ा सा खांसी भी आ जाती है। तो ये देखिए सारा मतलब मैं आप लोगों को सारा दिखा रही हूँ और ये सब कुछ है इनका, बाहर बाहर से मंदिर है <coughs> और जहाँ इन्होंने जन्म लिया था, जो इनका घर है वो सब भी है, मंदिर के बीचों बीच है इनका। और ये सब मतलब पुराने जैसे मिट्टी के घर थे, पुराने दरवाजे हैं, उसी टाइप का सब है। वो सब मतलब जैसे था वैसे मतलब ऐसे ही बना हुआ है, ज्यों का त्यों ही बना हुआ है। और थोड़ा सा बस उसका रख रखाव अच्छे से सब लोग करते होंगे तभी तो इतना साफ़ सुथरा रहता है। तो बस सब जगह सब लोग भगवान जी के दर्शन कर रहे हैं और भीड़ भी खूब होता है, बट दोपहर हो गया था तो थोड़ा भीड़ मतलब कम हो गया था। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा तो आप लोगों को दिखाएंगे। ये देखिए खिड़की से हम लोग देख रहे हैं, ये इनका है जहाँ इन्होंने जन्म लिया था, जन्म घर है। और ये इनकी माता जी हैं और सब लोग हैं, इसे मतलब बना दिए हैं देखने के लिए कि मतलब कैसे क्या हुआ था। और ये देखिए मिट्टी के ही घर है, मिट्टी के दीवार हैं, पुराने दरवाजे भी हैं। अभी मैं ये देखिए पुराने दरवाजे हैं।
तो ये भगवान श्री स्वामी नारायण का जन्म घर है मतलब जहाँ पे इन्होंने जन्म लिया था वो रूम है इनका। और ये देखिए ये रसोई घर है, इसमें देखिए पुराने मिट्टी के दीवाल हैं, दरवाजे हैं, पुराने मतलब जैसे पुराने ज़माने में सब कुछ था ना, सेम टू सेम वैसे ही है। और मतलब ये ज, जिस समय इन्होंने जन्म लिया था, जिस समय ये थे, उसी समय का ये घर है, ये सब कुछ है, इसको हटाया नहीं गया है, सेम टू सेम ऐसे ही है। और ये देखिए मतलब पुराने दरवाजे, पुराने दीवार, पहले जैसे था वैसे सब कुछ है। बस इसको मतलब अंदर से ऐसे ही रखा गया है, इसको हटाया नहीं गया है, बाहर बाहर से मंदिर बना दिए हैं और मंदिर के बीचों बीच ये सब है इनका। ये है रसोई घर, ये देखिए मिट्टी के चूल्हे हैं और तांबे के और फूल वाले बर्तन भी हैं, जो कि अब सब ये सब कहाँ मतलब चलता है। अब तो नॉन स्टिक और स्टील वगैरह सब कुछ चलता है। अब ये फूल के बर्तन और पीतल के बर्तन, तांबे के बर्तन, ये सब तो कम हो गए, अब कहाँ ज़्यादा यूज़ में होता है। तो ये देखिए सारे मतलब कैसे रखा गया है, सजा के सारा सामान देखने के लिए ही सब कुछ रखा गया है। और ये देखिए चक्की वगैरह है और कुछ कुछ चीज़ों को तो मैं भी नहीं जानती हूँ इसमें कि क्या है। मैं भी मम्मी से ही पूछ रही थी ये सब क्या है। तो बस हम लोग वही देख रहे हैं खिड़की से सब कुछ और बस वही घूम घूम के सब लोग देख रहे हैं। और मतलब देखने में ना पुराने दिनों की याद भी आ गई थी। और ये देखिए यहाँ हम लोग मतलब खिड़की से ही दिख रहा था, दरवाजे वगैरह तो नहीं खुले थे। और ये इनका मतलब शयन कक्ष है जहाँ पे भगवान श्री स्वामी नारायण सोते थे। ये देखिए कैसे पुराने ज़माने की चारपाई, बिस्तर, पुराने दरवाजे, मिट्टी के दीवार और ये सब पता नहीं। और ये क्या रखा मुझे नहीं पता इसका नाम क्या है, बचपन में देखा था बट नाम नहीं पता है क्या है ये और कैसे मतलब सब था। तो बस हम लोग घूम घूम के देख भी रहे थे यहाँ थोड़ा सा हम लोग इकट्ठे खड़े हो गए, भाभी बहन सब। और ये है स्वामी नारायण भगवान का मूर्ति, जो मेन मंदिर इन्हीं का है, स्वामी नारायण भगवान का। ये देखिए आप लोग भी दर्शन कर लीजिए स्वामी नारायण भगवान का। और ये सब लोग बताते हैं <coughs> सॉरी मेरा थोड़ा गला ख़राब है, सब लोग बताते हैं कि मतलब गोल्ड का है ये दरवाजे वगैरह, यहाँ जो सब लग रहे हैं ना सारे रियल गोल्ड है, या पता नहीं मुझे तो नहीं पता बट सुनने में यही सब आता है। तो बस सब लोग भगवान जी के दर्शन कर लिए थे और थोड़ा सा सबको थकान हो गया था तो यहाँ पे थोड़ा सा सब लोग बैठ गए। और ये देखिए मेरा बाबू है ये अनंत, क्यूट सा मेरा भतीजा। और ये देखिए स्कूल तो गया नहीं है बट ऐसे लग रहा है जैसे कितना अच्छे से पढ़ाई कर रहा है ये, सब कुछ पढ़ लेगा जो पेपर में लिखा हुआ है। और बस वही मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने थोड़ा सा इसका भी वीडियो बना लिया। और थोड़ा सा मतलब चल चल के ना सब लोग थक गए थे तो यहाँ थोड़ा सा बैठ गए। और ये देखिए ऊपर से इसका व्यू कैसा लग रहा है। और उसके बाद सब लोगों ने दर्शन वगैरह कर लिया था अच्छे से और थोड़ा सा थकान भी हो गया था सबको।
क्योंकि बहुत बड़े में है ना, खूब चलना पड़ता है। और बस हम लोग सारा मतलब अच्छे से दर्शन वगैरह कर लिए और बाहर निकल रहे हैं। और यहाँ रास्ते में पहुँच गए हैं तो सबको लग गई थी थोड़ी सी भूख तो कुछ खाने पीने के लिए सब लोग चाट और फुल्की खाने लगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरा वीडियो बस इतना था, कैसा लगा ज़रूर बताएँ, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड।